स्वागत है दोस्तों, आज इस वीडियो में हम श्लेष अलंकार के बारे में पढ़ते हैं। श्लेष अलंकार का परिचय, परिभाषा और उसकी विशेषताओं के आधार पर श्लेष अलंकार का संपूर्ण स्पष्टीकरण इस वीडियो में आपके सामने प्रस्तुत करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरी देखें, लाइक और शेयर करें। दोस्तों, श्लेष अलंकार, दोस्तों इसके बारे में बताने से पहले मैं एक बात आपके सामने स्पष्ट कर देना अच्छा समझता हूँ। कोई भी अलंकार हो, कोई ट्रिक कार्य नहीं करती है और रटने से भी कार्य नहीं चलेगा। सिर्फ और सिर्फ परिभाषा के आधार पर उस अलंकार को समझने का प्रयास करें तो वो अलंकार आपको हमेशा याद रहेगा। दोस्तों, परिभाषा श्लेष अलंकार की, जहाँ कोई भी शब्द कही हुई बात में, कथन में कोई भी शब्द सिर्फ एक बार आए और उस आए हुए शब्द के अनेक अर्थ निकलते हो तो वहाँ श्लेष अलंकार होगा। यानी जो कही हुई बात है, कथन है, पंक्तियां हैं, उसमें श्लेष अलंकार के अंतर्गत शब्द एक बार आएगा और उस आए हुए शब्द के दो या दो से अधिक अर्थ निकलते हों तो वहाँ श्लेष अलंकार होता है। दोस्तों, यही इसकी पहचान है और इसी बात को समझना है कि शब्द एक और उसके अनेक अर्थ निकलते हों तो वहाँ श्लेष अलंकार होगा। श्लेष अलंकार को उदाहरण के द्वारा और अधिक अच्छे से स्पष्ट करते हैं दोस्तों। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे, मोती मानस चून। रहीम दास जी का ये बड़ा ही प्रसिद्ध दोहा है। इस दोहे में पानी शब्द एक बार आया है। ऊपर वाली पंक्ति पर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। नीचे वाली जो पंक्ति है, पानी गए ना उबरे, मोती मानस चून, इस पंक्ति में पानी शब्द एक बार आया है, अंडरलाइन की हुई है। मोती मानस चून, ये तीन अलग अलग प्रकार के जो कार्य से संबंधित बताए गए हैं, उनके साथ इस पानी शब्द के तीन अलग अलग अर्थ निकलते हैं। यहाँ मोती के साथ पानी शब्द का अर्थ उसकी चमक, आभा, क्रांति है। अगर मोती की चमक चली जाए तो वो एक मामूली पत्थर के समान है। मनुष्य के साथ पानी शब्द का अर्थ इज्जत, मान सम्मान है दोस्तों। उसी प्रकार से चूना शब्द के साथ पानी शब्द का अर्थ जल, ये साधारण जिसका हम उपयोग करते हैं, ये है। तो मोती के साथ चमक, अगर चमक चली जाती है तो मोती किसी काम का नहीं है, बेकार है। मनुष्य के साथ भी अगर पानी चला जाता है यानी उसकी इज्जत चली जाती है तो मनुष्य का भी कोई मान सम्मान नहीं रहेगा। उसी प्रकार से चूना में यदि पानी न हो या ज़रूरत से अधिक पानी हो तो वो भी बेकार हो जाएगा, किसी काम का नहीं रहेगा। तो उसी के आधार पर रहीम दास जी ने इस दोहे में बताया है, पानी गए ना उबरे, मोती मानस चून। श्लेष अलंकार को और अच्छी तरह से समझने के लिए दोस्तों हम अगला उदाहरण देखते हैं।
इस उदाहरण में एक एक पंक्ति, एक एक शब्द का संपूर्ण अर्थ स्पष्टीकरण के साथ आपके सामने है दोस्तों। चरण धरत शंका करत भावत नींद ना शोर, सुवर्ण को ढूंढत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। इस दोहे में जो बताया गया है कवि व्यभिचारी और चोर के लिए कि वो जब चरण बढ़ाते हैं तो उनके मन में शंका रहती है और उन्हें ना शोर अच्छा लगता है और ना ही उन्हें इस कारण से नींद आती है। तो दोस्तों, कवि के लिए चरण यानी पंक्ति जो होती है, जिसे हम काव्य के अंतर्गत चरण कहते हैं। कोई भी पद होता है तो उसमें जो पंक्तियाँ आती है उन्हें हम चरण कहते हैं। तो कवि जब अपनी पद लिखता है तो उसके लिए जैसे वो जैसे वो पंक्तियाँ लिखता है यानी चरण लिखता है तो उसके मन में शंका होती है और उसे शोर भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि कवि के द्वारा जब भी अपनी रचना लिखी जाएगी तो एकांत में ध्यान मग्न होकर के उसके बारे में लिखने का प्रयास करता है तो उसे शोर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और उसके मन में ये शंका रहती है कि मेरे द्वारा लिखे हुए शब्द, मेरे द्वारा लिखा हुआ पद अच्छा होगा या नहीं होगा, और वो उसी में बेचैन रहता है और उसे नींद नहीं आती। इसी प्रकार से जो चोर होता है उसका तो कार्य ही रात में होता है, तो नींद आने का तो कारण ही समझ में नहीं आता, तो नींद तो उसे आएगी नहीं। और जब वो अपने कार्य पे निकलता है तो उसके मन में भय रहता है, चरण बढ़ाता है, कदम बढ़ाता है कि कोई देख ना ले, और शंका रहती है अगर कोई देख लेगा तो वो अपना कार्य अच्छे प्रकार से कर नहीं पाएगा। इसी प्रकार से व्यभिचारी, व्यभिचारी यानी प्रेमी समझ सकते हो आप इसका तात्पर्य। तो अब जो सुवर्ण को ढूंढत फिरत कवि व्यभिचारी चोर, दोस्तों यहाँ पे भी आपने ध्यान दिया हो तो आप समझोगे कवि व्यभिचारी चोर ये तीन अलग-अलग प्रकृति से संबंधित है और ये तीनों ही सुवर्ण को ढूंढ रहे हैं। सुवर्ण शब्द एक बार आया है और उसके नीचे हमने अंडरलाइन की हुई है। तो सुवर्ण शब्द के तीन अर्थ निकलते हैं तीनों के साथ, कवि, व्यभिचारी, चोर के साथ। तो कवि के साथ सुवर्ण शब्द का अर्थ, कवि अपनी रचना के लिए सुंदर वर्णों का प्रयोग करता है ताकि अच्छे चरण, अच्छी पंक्तियां लिख पाए, अच्छे पद का, अच्छी रचना का निर्माण कर पाए, यानी वो सुंदर वर्ण, सुंदर अक्षरों को ढूंढने का प्रयास करता है। व्यभिचारी जो है प्रेमी है तो सुंदर वर्ण यानी गौर वर्ण के लिए वो ढूंढने का प्रयास करता है। इसी प्रकार से जो सोना होगा, चोर होगा, उस चोर के लिए सुवर्ण शब्द का तात्पर्य, चोर चोर चोरी किस लिए करता है? धन दौलत पैसे के लिए। तो सोना शब्द है वो धन दौलत पैसा को इंगित करता है, यानी चोर जो है सुवर्ण शब्द चोर के लिए सोना। ठीक है दोस्तों, वीडियो आपकी कैस, को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं, लाइक और शेयर करें दोस्तों। जय हिंद।